अभी मैं आपको बता दूं कि बिहार में अभी चार विधानसभा सीट पे उपचुनाव हो रहे हैं और उस उपचुनाव में सभी पार्टी अपनी दमखम दिखा रहे हैं। कोई बोल रहा है ये जीतेगा, बोल रहा है वो जीतेगा, कोई बोल रहा है ये जीतेगा। फाइनली वो तो तेरह नवंबर को वोटिंग है और तेईस नवंबर को जब रिजल्ट आएगा तभी पता चलेगा कि वाकई में कौन जीता। विशेष मैं बात कर रहा हूं अभी प्रशांत किशोर की जन सुराज पार्टी की। जन सुराज नाम के एक अभियान चलाया था, उसके बाद दो अक्टूबर को, अभी हाल ही फिलहाल में दो अक्टूबर को प्रशांत किशोर ने अपनी पार्टी लॉन्च की है, जिसके अभी कार्यकारी अध्यक्ष है मनोज भारती। और इस बार जो अभी बेलागंज उपचुनाव हो रहा है उसमें अपनी दमखम प्रशांत किशोर भी दिखा रहे हैं। और वहीं एक सभा के अंतर्गत अचानक से प्रशांत किशोर कहने लगे कि हम लालू यादव को समर्थन कर देंगे। आखिर क्यों? जी हाँ, आपको मैं विस्तार से बताऊंगा। इससे पहले है कि आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं रोशन और आप देख रहे हैं Rauni Times. Rauni Times में आपका स्वागत है। जी मैं बात कर रहा हूं दिवाली के दिन जन सुराज के सूत्राधार और पार्टी के स्टार प्रचारक प्रशांत किशोर कल बेलागंज विधानसभा में जन सुराज के प्रत्याशी मोहम्मद अमजद के समर्थन में अपनी जनसभा की, जहां उन्होंने अपने संबोधन में पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी नेता लालू यादव को चुनौती देते हुए कहा कि अगर वह यादव समाज में किसी भी काबिल व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाने की घोषणा कर दे तो जन सुराज और खुद प्रशांत किशोर उनका झंडा लेकर उनके पीछे चल देंगे। लेकिन वो ऐसा कभी नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने कभी अपनी जाति की राजनीति नहीं की है। उन्होंने सिर्फ अपने परिवार और अपने बच्चों की राजनीति की है। मुस्लिम समाज को समझ नहीं है। इसके साथ ही प्रशांत किशोर ने मुस्लिम समुदाय के लोगों से चर्चा करते हुए कहा कि मुस्लिम समुदाय अपने रहनुमाओं को नहीं समझता है। उन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि जब 2014 में नीतीश कुमार ने मोदी का विरोध करते हुए भाजपा का साथ छोड़ दिया था, तो मुस्लिम समुदाय ने नीतीश कुमार को अपना नेता नहीं बनाया था। आपने उस समय राजद पर भरोसा किया था, जबकि पिछले 35 वर्षों में आप और आपके बच्चे सिर्फ लालटेन में किरोसिन तेल की तरह जल रहे हैं और रोशनी कहीं और हो रही है। बंगाल में मेरे कारण नहीं लागू हुआ सीए और एनआरसी। उसी तरह आज आप दुविधा में है कि प्रशांत किशोर पर कैसे भरोसा करें, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यही प्रशांत किशोर बंगाल में ममता दीदी के साथ भाजपा के खिलाफ लड़े थे। तब तेजस्वी, राहुल या अखिलेश, जो खुद को आपके रहनुमा कहते हैं, ममता दीदी का कंधा मजबूत करने नहीं आए। जब 2 मई 2021 को बंगाल चुनाव के नतीजे आए, उसी दिन से देश में सीए और एनआरसी पर चर्चा खत्म हो गई। सीए एनआरसी वही कानून है जिनसे पूरा मुस्लिम समुदाय असहज में था। भाजपा ने आपके विरोध के कारण सीए एनआरसी को नहीं रोका, बल्कि जब प्रशांत किशोर ने ममता दीदी के साथ मिलकर उन्हें बंगाल में हराया, तब सीए एनआरसी पर चर्चा समाप्त हो गई। प्रशांत किशोर बेलागंज विधानसभा की नगर और बेलागंज प्रखंड की समसपुर, शाकिर बिगहा, नीमचक, अगंधा, कंचनपुर, शादीपुर, अमराहा, बारा आदि पंचायतों में पहुंचे और जन सुराज के प्रत्याशी मोहम्मद अमजद के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। जन सुराज की जनसभाओं में हजारों की संख्या में लोग शामिल हुए। अब ये हजारों की संख्या में जो शामिल हो रहा है।
वाकई में जब वो वोट में तब्दील होगा तभी तो पता चलेगा कि वाकई में जन सुराज के ही समर्थक थे। अभी गांव समाज में क्या होता है, जो भी जनप्रतिनिधि के प्रचारक प्रचार करने आते हैं तो लोग जुट जाते हैं देखने के लिए, सुनने के लिए। इसका मतलब ये नहीं है कि भैया वो वोट में ही तब्दील हो जाए। खैर, आप सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे कि बेलागंज में जो उपचुनाव हो रहा है, जहाँ पे पैंतीस चौंतीस साल से अभी आरजेडी का कब्जा था, सुरेंद्र यादव का कब्जा था, वहीं पे अभी तो सोशल मीडिया पे कंटिन्यू हवा बना हुआ है जन सुराज के प्रति। जो वहाँ के मुसलमान वोटर्स है वो कह रहे हैं जन सुराज जन सुराज। खैर, ये तो तेईस नवंबर को ही पता चलेगा। विशेष आप लोग का क्या कमेंट राय विचार है, आपको क्या लगता है कि वाकई में बेलागंज विधानसभा में इतिहास बदलेगा या फिर जो है वही रहेगा? आपको अब पता चल गया कि प्रशांत किशोर किस बात को लेकर समर्थन देने की बात कर रहे थे। वाकई में जो प्रशांत किशोर का कहना है वो सही कहना है। अगर अपने बेटा अपने परिवार को छोड़कर वो अपने ही जाति के किसी दूसरे व्यक्ति को घोषित करे तो फिर करेंगे एकदम भरपूर। खैर, ये सब तो राजनीति में चलता ही रहता है। विशेष आप लोग का इस पे क्या कमेंट राय विचार है आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए बाबा टेक केयर, देखते रहिए Rauni Times.